So hello and welcome you all, I am Rohit from Mahajan Trader. So आज इस वीडियो में हम बात करेंगे कुछ आईएमपी शेयर्स की। तो वीडियो को आगे कंटिन्यू करूँ उससे पहले अगर अभी तक आपने मेरे चैनल The Mahajan Trader को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर देना। साथ ही आप हमारे टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हो, जिसकी लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। वहाँ आपको निफ्टी और बैंक निफ्टी की काफ़ी कुछ अपडेट मिलने वाली है, तो प्लीज़ जाकर एक बार चेकआउट ज़रूर करना। तो वीडियो को करते हैं कंटिन्यू। तो वीडियो की शुरुआत करेंगे एचएएल के साथ। हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड की अगर हम बात करें तो स्टॉक में 4825 रुपीज़ के लेवल पे हमें आज क्लोजिंग देखने को मिल जाती है। रिटर्न्स की अगर बात की जाए तो 56.90 रुपीज़ के अराउंड तक स्टॉक में काफ़ी अच्छे रिटर्न्स देखने को आज हमें मिले हैं। शेयर में काफ़ी बड़े फॉल हमने देखे, काफ़ी बड़ी गिरावट हमने कैच की, बट वही अगर देखें तो 6 अगस्त से स्टॉक कंटिन्यूसली रिकवरी बता रहा है और कुछ पॉजिटिव टारगेट्स भी दिए जा रहे हैं कुछ बड़े ब्रोकिंग फर्म्स की ओर से। और साथ ही अगर हम देखें तो डिफेंस मिनिस्टर, अ, जो राजनाथ सिंह जी हैं उनकी ओर से भी काफ़ी बड़े स्टेप्स यहाँ पर लिए जा रहे हैं, तो उनको भी हम कवर करेंगे। तो एचएएल में आज कहाँ पे क्लोजिंग मिली वो चीज़ें हमने देख ली। अब बात करते हैं टारगेट्स की। तो Kunal V Parar vice president हैं a technical research and algo at Choice broking firm. इनकी ओर से Hindustan Aeronautics, Bharat Electronics and Bharat Forge in particular shares में इनका मानना है कि इन स्टॉक में शॉर्ट टर्म बेसिस पे अपसाइड जाने का एक तगड़ा पोटेंशियल नज़र इन्हें आ रहा है। इनकी ओर से कुछ इंपॉर्टेंट टारगेट्स भी दिए जा रहे हैं। इन टारगेट्स को अगर आप ध्यान से देखोगे तो शेयर्स में आने वाले टाइम में आपको काफ़ी अच्छा फ़ायदा हो सकता है। तो यहाँ पर आप देखोगे तो हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स को हम देख लेते हैं। On HAL, Parar said the stock is exhibiting a positive trend, trading constantly, constantly above its hundred, hundred day uh, moving average, which indicate underlying strength. Additional, it has formed as an inverted hammer candlestick pattern. Inverted hammer candlestick pattern ये बना रहा है डेली चार्ट के बेसिस पे, ठीक है। बुलिश रिवर्सल सिग्नल यहाँ पर इन्हें मिल रहा है जो सजेस्ट करता है कि इसमें एक पोटेंशियल है अपसाइड जाने का, ठीक है। तो यहाँ पर जो टारगेट इनकी ओर से दिया जा रहा है तो यहाँ पर आप देखो तो टारगेट है पाँच हज़ार दस रुपये और पाँच हज़ार चार सौ दस रुपये। तो इनकी ओर से पाँच हज़ार दस रुपये और पाँच हज़ार चार सौ दस रुपये का एक टारगेट दिया जा रहा है और जो इनकी ओर से स्टॉप लॉस यहाँ पर बताया जा रहा है वो है चार हज़ार चार सौ पचास रुपये का। बिल्कुल चार हज़ार चार सौ पचास रुपये का यहाँ पर इनकी ओर से टारगेट भी दिया जा रहा है, सॉरी एसएल भी दिया जा रहा है। और टारगेट की अगर हम बात करें तो पाँच हज़ार दस और पाँच हज़ार चार सौ दस रुपये का यहाँ पर नज़र आता है।
तो बिल्कुल एच में यानी अगर आप देखोगे तो तीन सौ रुपये तक के अपसाइड के एक इजी मोमेंटम्स देखने को मिल सकता है। आज भी स्टॉक ने अच्छे रिटर्न्स दिए, तो आगे भी उम्मीद है कि स्टॉक्स में एक बेहतरीन तेज़ी मिलेगी। आज मॉर्निंग से ही स्टॉक बढ़ता हुआ नजर आया है, हल्का गैप अप ओपन हुआ है और उसके बाद बढ़त जो है कंटिन्यू नज़र यहाँ पर आ जाती है। तो कुछ इंपॉर्टेंट न्यूज़ है। Rajnath Singh had to, uh, had to US for defence dialogue, HAL tracking update on Tejas engine pact with GE. तो यहाँ पर अगर देखिए राजनाथ सिंह यूएस के दौरे पर है। Shares of defense manufacturers like HAL and others could be in focus ahead of Defense Minister Rajnath Singh 4-day visit starting this week. तो यहाँ पर अगर देखिए इस हफ्ते राजनाथ सिंह यूएस के दौरे पर है, यूएस को विजिट कर रहे Rajnath Singh US visit is seen as critical to rest rested up greater support and commitment from the US establishment and major defense equipment manufacturer for technological collaboration and production opportunities in India. तो यहाँ पर अगर देखिए इनकी ओर से कई बड़ी डील्स हो सकती है, कोलैबोरेशंस किए जा सकते हैं, टेक्निकल टेक्नोलॉजिकल और कोलैबोरेशंस यहाँ पर होंगे, इक्विपमेंट मैन्युफैक्चरर्स कोलैबोरेशंस यहाँ पर होंगे। और वही अगर देखिए जो तेजस मार्क वन को इंजन को लेकर जो न्यूज़ यहाँ पर चल रही थी, जो डिलेशन यहाँ पर जी यानी जनरल इलेक्ट्रिक इलेक्ट्रिकल का जो जनरल इंजन्स का यहाँ पर जो इशू चल रहा था उसको लेकर यहाँ पर बातचीत होगी। तो एक बड़ी चीज़ यहाँ पर हमें देखने को मिल रही है जो राजनाथ सिंह दौरे पर है। तो यहाँ पर जो इंजन्स की वजह से जो डिले हो रहा था, यहाँ पर जो सप्लाई डिले हो रही थी, डिलीवरी करने में काफ़ी हद तक मुश्किलें हो रही थी तेजस मार्क वन की, तो उसको लेकर भी यहाँ पर कहीं ना कहीं सॉल्यूशंस निकल सकते हैं। यहाँ पर अगर देखिए काफ़ी हद तक मुश्किलें यहाँ पर आई एच एल के लिए, जिस वजह से हमने बड़े फॉल्स भी देखे, ग्रोथ भी देखी, बट यहाँ पर अगर देखें हमने जुलाई के बाद स्टॉक्स में काफ़ी बड़े फॉल भी देखे हैं। तो अभी एक रिकवरी के चांसेस हम देख रहे हैं कि जो राजनाथ सिंह जी का दौरा है, जो चार दिन के विजिट पर है इस हफ्ते, तो इसके बाद जो है एक अच्छे पॉजिटिव इम्पैक्ट पड़ सकते हैं, एक बड़ी ग्रोथ यहाँ पर आ सकती है। तो बिल्कुल आप इसको लेकर भी पॉजिटिव रह सकते हो, ठीक है। तो अब आगे बढ़ते हैं, बात करेंगे हमारे नेक्स्ट स्टॉक की जिसका नाम है BEL, Bharat electronic limited की। अगर हम, हम बात करें तो स्टॉक में आज मॉर्निंग में तो हमें फॉल देखने को मिला, लगभग स्टॉक गिरा, फिर उसके बाद जो है स्टॉक में काफ़ी अच्छी हद तक अच्छी ग्रोथ नजर आई। तीन सौ छः रुपये दस पैसे के अराउंड स्टॉक जो है क्लोजिंग देता हुआ नजर आता है। एक रुपये साठ पैसे के अराउंड तक की तेजी हमें स्टॉक में देखने को मिली, बट उसके बाद जो है स्टॉक में फॉल भी देखने को मिला।
पाँच दिन के टाइम फ्रेम पर अगर हम देखें तो स्टॉक में काफ़ी हद तक अपसाइड डाउन मोमेंटम देखने को मिलते हैं। एक महीने की भी अगर हम बात करें तो स्टॉक में पहले तो एक फॉल देखने को मिला और उसके बाद जो ग्रोथ रही है वो काफ़ी बेहतरीन रही है। अठारह रुपये से ज़्यादा तक ये शेयर जो है बढ़ गया। तो अठारह छः अगस्त से अगर देखें काफ़ी हद तक डिफेंस स्टॉक्स में बढ़त ही नज़र आती है और कई सारे ऐसे शेयर्स हैं। और वही अगर देखिए जो अभी एच एल में हमने टारगेट की बात की, वही अगर आप देखो भारत इलेक्ट्रॉनिक में भी टारगेट यहाँ पर 355 से लेके 380 रुपये के राउंड अगर आप देखोगे तो देर यहाँ पर इनकी ओर से कहा जा रहा है। और वही अगर देखिए दो सौ अस्सी रुपये का इनकी ओर से स्टॉप लॉस भी यहाँ पर कहा जा रहा है और 355 से 380 रुपये तक यहाँ पर ये शेयर जा सकता है, ऐसा मानना है कुणाल के कुणाल के की ओर से। यहाँ पर अगर देखिए परार की ओर से के कुणाल परार की ओर से ये टारगेट्स दिए जा रहे हैं 355 से 380 रुपये तक के और 306 रुपये के अराउंड तक अभी ये ट्रेड कर रहे हैं। यानी अगर देखिए तो ये काफ़ी बड़ा टारगेट दिया जा रहा है और ये टारगेट ईजी अचीव होगा भी क्योंकि 340 का इसका ऑल टाइम हाई है, यानी नए ऑल टाइम हाई की ओर बी ई एल यहाँ पर जाता हुआ हमें नज़र आ सकता है। तो बिल्कुल आप पॉजिटिव इसमें रह सकते हो। और वही अगर हम देखें Bharat Electronic secures major orders worth 695 crore, बिल्कुल छः सौ पचानवे करोड़ का ऑर्डर इन्होंने सिक्योर किया है, जो काफ़ी अच्छी बात है। Bharat Electronics said on Thursday that is received order worth 695 crore. Navratna Defence Public Sector undertaking BEL secured order worth 695 crore. बिल्कुल यहाँ पर अगर देखिए काफ़ी हद तक एक बड़ा ऑर्डर मैंने इन्हें मिला है। Major orders comprise of combat management system, communication equipment, stabilized stabilized optron optronics pedestal. तो बिल्कुल यहाँ पर जो है इनके वो जो टारगेट यहाँ जो ऑर्डर इन्हें मिला है वो बिल्कुल 350 से 380 के टारगेट तक ले जाने में काफ़ी हद तक मदद करने वाले हैं बीईएल को। तो बीईएल में भी आप पॉजिटिव रह सकते हो। और यहाँ पर अगर देखें स्टॉक बेहतरीन है, बेहतरीन रिटर्न देता हुआ नज़र आया है। पिछले कुछ टाइम से अगर हम देखें तो कंटिन्यूसली बढ़त हम देखते आ रहे हैं और आगे भी हमें उम्मीद है कि बीईएल में एक अच्छे ग्रोथ हमें देखने को मिले। और फाइव मिनट के टाइम फ्रेम पर हम इसके लेवल्स पर भी अगर हम नज़र डालें तो फाइव मिनट के टाइम फ्रेम पर भी आप पॉजिटिव रह सकते हो। यहाँ पर आप क्लियरली देखोगे तो स्टॉक में ऊपर के जो लेवल है, ऊपर के लेवल से बिल्कुल एक रेजिस्टेंस है शेयर जो है फेस कर रहा है। बिल्कुल ऊपर के लेवल से यहाँ पर अगर आप देखोगे तो रेजिस्टेंस फेस करता हुआ शेयर नज़र आता है। और डाउन साइड की ओर से अगर आप देखो तो बिल्कुल स्टॉक में एक सपोर्ट भी यहाँ पर हमें देखने को मिल जाता है। तो एक तगड़ा फॉलिंग वेज टाइप पैटर्न यहाँ पर आप देखो बनता हुआ दिखाई देता है और ब्रेकआउट अगर मिला स्टॉक में तो यहाँ से एक अच्छी तेज़ी हमें अपकमिंग ट्रेडिंग सीजन्स भी देखने को मिल सकती है।
और डाउन साइड की ओर से अगर देखें तो एक सस्टेन करता हुआ भी ये शेयर नज़र आ जाता है। इस पर्टिकुलर लेवल के अराउंड अगर आप देखोगे तो स्टॉक कहीं ना कहीं सस्टेन करता हुआ हमें दिखाई दे रहा है। यहाँ से रेजिस्टेंस स्टॉक ने फेस किया, डाउन साइड की ओर आया, फिर यहाँ से रेजिस्टेंस, फिर अगर सस्टेन करता है तो स्टॉक में यहाँ से एक अच्छी तेज़ी हमें नज़र आती हुई दिखाई दे सकती है। तो बिल्कुल आप इसमें पॉजिटिव रह सकते हो। तो बी एल एच एल को लेकर काफ़ी कुछ पॉजिटिव चीज़ें हमने डिस्कस कर ली है। तो यहाँ पर अब बात कर लेते हैं एक स्प्लिट शेयर की। स्प्लिट शेयर का नाम है आंध्रा पेपर्स लिमिटेड, पाँच सौ उनसठ रुपये का शेयर है कंपनी की ओर से। यहाँ पर अगर आप देखोगे तो एक स्प्लिट का अनाउंसमेंट किया जा रहा है। स्प्लिट कंपनी कितना दे रही है तो भी हम देखें तो बिल्कुल यहाँ पर टेन एस टू टू का स्प्लिट है। 11 सितंबर 2024 से पहले बाय करते हो तो दो शेयर 10 शेयर में टूटते हुए नजर आ सकते हैं। ओवरऑल काफ़ी कुछ चीज़ें डिस्कस कर ली है, तो आई होप आपको ये वीडियो हेल्पफुल और अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा हो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करना और कोई भी स्टॉक में इन्वेस्टमेंट करते हो तो इनका एनालिसिस कर लेना। साथ ही टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करो, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है। Thank you.